आज पंजाब में फिरोजपुर्ग में जो रैली को संबोधन करने के लिए प्रदान मंत्री श्री नेंदर मुदी जी का कारकम था उसमें बहुत ही एक शरमनाक घटना करम हुआ कि फुल स्क्यूरिटी का आश्वाशन मिलने के बाद भी उनके रास्ते को अवरोध कर दिया ग कि इस प्रकार की काई ऐसा एक घिनवनाना हरकत कर सकती है तो यह बहुत निंदनी अगटना है और मैं समझता हूं कि वहां के चीपनिस्टर चन्नी को पिल्कुल भी अब अधिकार नहीं है वहां के शाषन करने का उसको तुरंत अपने पद को त्याग देना चाहिए क्योंक प्राइमनिस्टर की स्कूरिटी के नाते से कि रास्ते सब क्लियर है और उसके बाद किस प्रकार से वहां पर बसों को रास्ते में अड़ा दिया जाता है और कुछ शारतिये लोगों को उसकी पहले से जानकारी दे दी जाती है जो कि प्राइमनिस्टर का जो रूट है और मैं निश्शिद रूप से देश के राष्टपती जी को ये निवेदर करूंगा कि उस सरकार को बर्खास कर दिया जाए